नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है मैनेजमेंट गुरुजी चानल में दोस्तों अभी हमारा एक उत्सव आ रहा है हमारे पूरे देश का उत्सव जन्योरी को तो दोस्तों वहां हम बहुत फ्लैक्ट्स वगरा खरीते हैं और दोस्तों हमारे देश वक्ती भी इसी दिन के के लिए होती है ऐसा मुझे लगता है और हम बहुत ही दिल खोल के इस दिन जो हम देश के लिए समर पित का पड़े होते हैं तो दोस्तों पहलित करने बारे में आज हम बात करने वाले लिए जोस्तों सबसे पहली बात यह है कि अभी बहुत से फ्लैक्स आपको मार्केट में बेशने वाले आपको मिल जाएंगे क्योंकि पूरे साल भर तो कोई फ्लैक नहीं बेशता है लेकिन अब 26 जनुरी है 15 अगस्त है इन दो दिनों में हमें इंडियन फ्लैक्स बहुत ज्यादा स्टॉल्स उसके लगाई हुए दिखते हैं और द जिस दिन, जो है, 26 Stanился को बहुत से दुम-दाम से हम, जो जो 26 जनुरी का दिन हे वह मनाते हैं, दोस्तों फ्लैक्स फ्लैक्स करितना बिल्कुल भी गलत बात नहीं है छाई क्ले Bluetooth आफ़ यह जो जो इस नया डिना चाहिए, जो उस पर हमारा प्रेम है ट्या सोचने वाली बात है 26 जनवरी के बाद वही फ्लैग आपको रस्ते रस्ते पर कुड़े कच्रे में आपको दिखाई देंगे बहुत बुरा लगता है अभी तो मेरे रॉंगते खड़े हो गया भी बहुत बुरा लगता है जब हमारा इंडियन फ्लैग किसी के पाउं तले आता है किसी कच्रे के कुंडी में हमें दिखाई देता है बहुत बुरा लगता है ऐसे वक्त कि हम जो लोग है हम भारत माता की जय बोलते हैं एक दिन पहले और दूसरे दिन उसी भारत माता के फ्लैग को हम हमारे तले लेते हैं दोस्तों बहुत ही ज्यादा बुरा लगता है तो मैं आप सब को हाज जोड़कर मैं बिंती करना चाहता हूँ कि आप इंडियन फ्लैक बिल्कुल भी मत खरीदो अगर आपको खरीदना है तो आप उसका अपमान भी मत होने दीजिए उसका मान रखिए वो आपके घर में लगाईए जब तक वो खराबने होगा तब तक वही यूज कीजिए लेकिन नए नए फ्लैक्स आप मत खरीदिये अगर ठीक है आज आप नए फ्लैक करीते हैं तो वो आप और 15 अगस्त को और अगले 26 जनवरी को वही यूज कीजिए आप कही भी इधर उधर रस्ते के बाजू या तो कच्रा कुण्डी में उससे बिल्कुल भी मत डालिए दोस्तों जब ऐसा कुछ फ्लैक कही दिखाई देता है तो दिल को बहुत बुरा लगता है और ऐसा देखने के लिए भी बहुत बुरा होता है आप देखे देखिए अगर आप में भी बहुत देश भक्ती है और आप बहुत देश को मानते है तो आप में जब आप देखेंगे ऐसी चीज तो आपके दिल में जरूर कुछ ना कुछ दुख होगा इस बात का हमारा जो इंड Bennett फैग है वह किसी करेंडे में पड़ा है तो दोस्तो मैं आप सबसे कुजारिश करता हूं कि अशे इंडियन फैक्स अब मत खरी दिये और आप जब भी आप इंडियन फैक्स खरीते है वह आप कॉटन के खरी दिये कि वह बहुत सालों तक वही इंडियन फ्लैक्स रहेंगे हम अगर कोई प्लास्टिक के या किसी डिजाइन वाले पेपर्स के अगर हम खरी देंगे तो उसे ज्यादा लाइफ नहीं होती है हो जल्दी खराब हो जाते है फट जाते है तो वह अच्छी बात नहीं है तो आपको अगर कॉटन का कही मिलता है तो आप उसे आपकी घर में लगा यह बड़े शान से लेकिन आप अगर यह प्लास्टिक के अगरा कुछ लेंगे तो बहुत जल्दी खराब हो जाते है और खरा तो दोस्तों इसलिए मैं आप सब को गुजारिश करता हूं कि आप प्लास्टिक वाले इंडियन फ्लैक्स बिल्कुल भी ना खरीदे बस इतना ही मुझे इस वीडियो के माध्यम से आपको मैसेज देना था तो मैं कभी भी दोस्तों इतना फोर्स करके नहीं बोलता हूं कि मेर जो मेरा मैसेज है आप आपके सभी दोस्तों को अभी शेयर कर दीजिए बस यहां से लापको लिंक मिल जाएगी यहां से बहुत से जगाप शेयर उससे कर सकते हैं दोस्तों बस इतनी है मैं आपको आज भिंती करता हूं जैहिन नमस्कार